माइ लॉड इम्यानुवल, मैंने भारत का कोना कोना देख लिया, ना ही मुझे कई कोई जोर मिला और ना ही कोई बिखारी, अमानों मानना है जो उस देश के पास बेशुमार थन तौलत है, हम वो लोग हैं, जो अपने आपको सबसे सभे माते हैं, लेकिन सभेता की शुरुआ सही माइनों में भारत से ही हुई है, खुगलों ने काई सालों तर उन पर राज किया, उन्होंने उनका खाजाना ज़रूर डाल लेकिन उनकी तहजीन नहीं लुग पाए, उनकी दागत वेदों, शिक्षा और सभेता में हैं, वो दागत चीन लो, फिर भारत को लूटना असान हो जाएगा। पूट डालो और राजकरो की नेती से, अंग्रेजों ने भारत की शासर जवस्ता तहस नहस कर दी हैं, हर तरफ खलवली हैं, कुछ राजा और पालेगार आजादी के लिए ब्रिटिश के खलाब आंदोलन छेड़ चुके हैं। हम जानते हैं कि पहला स्वकंतरतासंगरांग अठारेजो सर्तावन का सैनिक में रोध है। जिसमें जहांसी की रानी लक्षमी बाई ने बहुत बड़ी बुमिकाने बाई। वायर। माहरानी जहांसी के नेतरित्व में स्वतंतरता की ये लड़ाई शिरू हुए तीन महीने हो गए। 20,000 योदा हमारे साथ मैदान में उत्रें। और अब सिर्फ हम सो योदा ही बचें। कल अगर हम रणुकू में उत्रें, तो फिर हम सो भी नहीं बचेंगे। ये सो दंदरतासंग राम हमने शुरू किया था और हम ही इसे खतम खरेंगे। आपको किस ने दिया। इस महासंगरात को ना तो मैंने शुरू किया और नहीं आप लोगोंने। आप लोग लड़ने से डर रहे हैं क्यूंकि सिर्फ सो बचे हैं। इस युद का पहला बिकुल दस साल पहले भूंते वाला था था अकेरावीर। इस प्रिटिश सामराजय की जड़े हिला देने वाला योधा इस भी था। बेटा हुआ है। लेकिन मरा हुआ। उसका जन्म ही एक महा युद्ध था। और उस युद्ध में वो मृत्य को मार के वीजई हुआ। वो मृत्यू को हरा कर पैदा हुआ है। अब मृत्यू से छूब भी नहीं सकती। वो एक योगी था। एक महा युद्ध था। स्वातंत्र की पहली अलग जगाने बाला रेनारू का सूरिया। स्वातंत्र की पालेगार जैरामी रेड़ी ने अपनी दोनों बेटियां उयालावारा के पालेगार मल्ला रेड़ी से भ्याही थी। बड़ी बेटी ने दो पुत्रों को जन दिया और छोटी ने एक को जिसने सिर्फ छे बरस की उम्र में दिखा दिया कि वो कोई साधरन बालक नहीं है। उन दिनों सीमा में भीशन अकाल पड़ा था। वर्षा के लिए यज्य करना था। यज्य में मज्जारी के कि सीवन शच को जगनात परवत पे दीप्रजवलित करना था। इस विधान के लिए नर्सिमा रिड़ी को चुना गया। हर कार्तिक पुर्णी मा को नर्सिमा रिड़ी के हाथो दीप्रजवलन किया जाता। आस पास के सैकणों गाओं के लोगों का मानना था कि ये दिया एक उजवल भविशय का संकेत है। नर्सिमा रिड़ी को उनके नाना ने गोद ले लिया क्योंकि उनके पास नोसम के लिए का उत्तराधिकारी नहीं था। नाना बलो आप जानते हो वरफ क्यों मारे गए। ये बेटिश राज है बेटा, जो उनसे सवाल पुछता है, उनके खिलाफ जाता है, उसे माल दिया जाता है। आप तो पालेगार हैं ना, आप कुछ नहीं कर सकते हैं। हम नाम के बालेगार हैं। ये अग्रेज हमारे देश में घुसाए, हमारे अधिकार चीन लिये और हमारे जनता को लूटने लगे, अपनी बंदोगों से तरह कर। हमारे सत्ता हती आने के लिए, वो हमारे आगे पैसे फेकने लगे, मुठी भर, जिसके हमें आदत पढ़ गई। और तब से हम जिद्दा लाश बन गए हैं। लाशों की तरह जीने से तो अच्छा है, हम वित्रोई की तरह मर जाए नाम। आपने पूरे देश का ब्रहमन किया हैं। क्या सारे देश में गोरे लोग हमारे लोगों को इसी तरह मार रहे हैं। मार रहे हैं। तो हमें भी उन्हें मार देना चाहिए ना। दर्सिभा। पश। तो मुझे आशिरवाद दीजी। पिठा। मैं मारूँगा उनको। तुम अकेले कितने अंग्रेशों को मर ले। दस को तो कतम करी सकता हूं। अजारों की सेना है उनकी। वह मार देंगे तुमे। तो मर जाओंगा। मारना मरना मात नहीं। मत है जीत। जीत के लिए तुम्हें युद्ध करना होगा। युद्ध करने के लिए तुम्हारे लोगों का साथ अवशक है। उनका साथ तभी मिलेगा जब तुम। वही अगनी उनके अंदर जला पाओगे जो तुम्हारे हिदे के लिए। स्वायम युद्ध करने के लिए। तुम्हारा शेस्ट ये ने। तुम्हारा शेस्ट है। ये। हाओ ने है। तुम्हें के ये रख कनरने होगे। राव ठुम्हार स्वायम बविजध करने होगे। सबसे पहले इस्ट इंडिया में ब्रिटिश कानून लागू किया जाए जोटे इलाकों से शुरू करके धीरे-धीरे समय के साथ पूरे इंडिया में इसे पहला दिया जाए माजूद्वा टैज्स थ्री हन्रिट प्रसेंट बढ़ा दिया जाए और इस तरह ब्रिटिश साम्राजय ने भारत पर कपजा कर दिया वो बड़े अक्सर जिनका अकेला मक्सर भारत को लूट ना था उन्हें उंची कुर्सियों पर बिठाकर हमारी देश भेज दिया गया शैतानों की सेना का नुमाइंदा कौकरें दक्षिन भारत की तरफ बढ़ने लगा जिसे भारतिया उपमाहा द्वीब की रीड की हड़ी कहा जाता है लेकिन उसे वीर भूमीर रेनाडू के बारे मी क्या पता था वो कहां जानता था कि रेनाडू का सूर्या अंधकार की छादी चीर कर उदय हो चुका है रेनाडू की धर्दी 61 छोटे छोटे राजियों में बटी हुई है इन राजियों के सामन पालेगार कहलाते हैं ब्रेटिश इन पालेगारों से उनकी सक्ता और एक्ता दोनों जीन चुके हैं। लेकिन अवुकुराज्य के पालेगार अवुकुराजु, माईदुकुरु के पालेगार वीरा रेटि और कर्मुल के पापा खान उन एक्सक पालेगारों में से हैं। जो आज भी स्वतंत्रशासन कर रहे हैं। नर्सिमा रेड्डी ने इन सबको एक जुट करने के लिए एक महुत सबका आयोचन किया। सुआमी, मेरा बेटा नर्सिमा अंग्रेजु के इच्छा के विरुट ये महुत सोग कर रहा है। क्या वो सफ़ल होगा। नर्सिमा रेड्डी को याम आद्मी नहीं है। वो प्रिथ्वी पर एक लक्ष लेकर जिन्मा है। एक हाथ में तन्वार और दूसरे हाथ में वेद के साथ उसका पानन हुआ है। उसे अब कोई नहीं रोक सकता। ओंवच्र सत्व समय मन पालया। ओंवच्र सत्व देनु प्रतिष्टिता। इत्रोही में भवहा। शुकोष्यों में भवहा। तुमारे निर्द का भी समय हो रहा है। जल्दी डढ़ना। तुमारे निर्द के सकते हैं। तुमारे निर्द के समय हो रहा है। दुमारे निर्द के जो आपके लिए। क्या हुआ बिटी हां स्वामी जी अंदर कोई है अच्छा वो महुत्सों से पहले सरूबर में रहने वाले सनुवेशों स्वामी की स्थुधिकन्य की प्रथा है लेकिन इतनी देर पानी में जल में सास रुपने की विद्य जानने वाले महापुरुश है मज्यारी नर्जिमार आज कई सालों बाद तुम्हारे लाए हुए वस्तरों से भगवान का फिर श्रिंगार पो रहा है पापाखार यह हमारे भाई नर्सिम्मा रिड्डी की महिमा है यह अंग्रेशों का बंद करवाया हुआ यह उन्सम फिरसा शुरू हो गया या लाह इस जशन को किसी की नजर करना लगे सब मिलकर दुआ करो मैं इसे होने नहीं दूंगा क्या उकराजों इस मेले की तैयारियां युद्ध स्थर पे हुई हैं कहां कहां से लोग मिला देखने आ रहे हैं होने नहीं दूंगा का क्या मुतर यह मेला कौन करवा रहा है नर्सिम्हारेडी इस मेले में जुक्तान हमारा भी है ना? पर नाम नर्सी महरेड़ी का होगा. अच्छा, मुकाबला कौन जीतेगा? नर्सी महरेड़ी और कौन? और हम जीत चाहें तो? तो भी सब नर्सी महरेड़ी की जैकार करेंगे, कि उसने इतना निश्पक्ष मुकाबला करवाया. यानि जीते कोई भी जैकार उसी की होगी? क्या ये सही होगा, बसी रेड़ी? तो नहीं जीतेगा. अपने हाथ में को देखो वहाँ. वो नशेली दबा बैलों को भागत कर देगे. नर्सी महरेड़ी हो, या फिर भगवान नर्सी महरे क्यों नहों? ये मुखाबला कोई नहीं करवा सकता. बुलियूरेडी, दवा और ज्यादा मिला दो. ये मुखाबला क्या महुच्ट सव ही नहीं होना चाहिए? लक्षमीन, सुनो तो, किसे ढून रही हो? कि आए धे किर दृत क्या उन्यनी करोण मिला। हो मुभव joka मुप्वादी मिला। हो मुभववववप नहीं हो? सagए और मुभववप narrow झालतो जातो झालतो कि इस वहाँ हो मुभववव जदा है कर दो, कर दो, कर दो, और दो. लजाओ लन्हेश टेरह सेalayatri प्रड़ लन्हेश दोंध जढ єल कुई ने बचाई चुर भाग रहे हैं कोई ने बचाओ कुई यह बचाई लुदे कराईब अर्ण कराईब कराद किरा झाल जो पैसा जाई भी आए तो हा जा मेंगळू समें जाल जा लाइ झाल हमारे आदमी ने इसे दवा मिलाते देखा तो सच पता चला अरे जो हो गया सो हो गया कोई अन्होनी तो नहीं हुई ना भूल जाओ सब कुछ ठीक है अब कुराजु भी तो पालेगार ही है चलो छोड़ो अब जाओ सब ये उनकी खांदानी दुश्मनी है सब जाते हैं अम आशा खताम हो रुक जाओ यहाँ वो अकेला पालेगार नहीं है पुल मिलाकर हम एक सट पालेगार हैं यहाँ पूरी की पूरी प्रजा भी मौजूद है यह उत्साव सब का है बसी रेटी राजा हो या प्रजा न्याय सब के लिए बराबर है अवको राजो को ख्षमा मांगनी ही पड़ेगी सब चप क्यों है पिता जी न्याय की बात कर रहे है इनने ख्षमा मांगनी ही चाहिए आहां ख्षमा तो मांगनी ही चाहिए एक पालेगार ख्षमा कैसे मांगेगा अपना सर काट दूगा लेकिन शमा नहीं मांगूँगा अवको राजो पापा खान माना के अवको राजो ने अपराद किया है लेकिन ये पालेगार हैं सत्तर गाओं के ये तो सब जानते ही हैं के इने मुझसे नफरत है और यही नफरत इस अपराद का कारण भी है लेकिन ये अपनी प्रजा से प्रेम करते हैं और प्रजाबवर इनके कई उपकार भी हैं तो उनकी खातिर इन्हें हम शमा कर देते हैं नरसे मारेटी तुम मुझ में अच्छा या देखते हो यह मुझे अच्छा नहीं लगता यह मेरे इर्शा नहीं मेरा स्वाभी मान है अनरसे मारेटी मेरा पी दिन आएगा अनरसे मारेटी उस दिन सर चुका कर तुम मुझ से क्षमा मंगोगे और मैं सर उठा कर तुम्हें क्षमा कर दोगा इस मिट्टी में वीरता है ये वीरता तुम में भी है और मुझ में भी अपनी ये वीरता दुश्मनी पर रही अपने देश पर खर्च करो उसके बाद में तुमारे आगे सर जुखा भी सकता और वक्त आने पर तुमारे लिए सर कटा भी सकता क्यों रे तेरा नर्सिमा रेटी अंग्रेजों के खिलाफ पगावत करेगा हमारे मना करने के बावजूद वो यह महुत सब करवा रहा है हम यह और बर्दाश्ट नहीं करेंगे बतराश चिठी लिख दिये मैंने अब वो लोग देख लेंगे उसे वह ख़बर पहुचाने के लिए ही तो किया असली महुत सब तो अब शुरू होगा आपने के लिए दिखेतार शुरू होगा झाल रिकट्रा शुरू होगा शुरू होगा अध्बहुत हम जानते हैं लक्ष्मी जी लोगों के हित के लिए क्या आप अपनी कला को नए अंदाज में फ्रसुत नहीं कर सकती यह लक्ष्मी सिर्फ देवताओं के लिए नाचती है उन्हीं के लिए गाती है आम मनुश्यों के लिए नहीं भगवान भी तो इंसान के लिए यह ना लोगों को जगाने के लिए अपनी कला को थोड़ा सा बदल लेजे फिर देखिये कितना निखार आजाएगा क्या हुआ अभी भी उनके बारे में सूच रही है पता नहीं डरती हूँ मैं पहीं उनकी बातों में खोना जाओं क्या हुआ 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 है बातों में सुत्केला हुआ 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 आढो शेताई देख्शनों अश्या हुआ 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 एंभी उनकी बाना की explorer कале बार्रे घू E sensitive rif किसे ने दन बूज करी आग लगाई कौन है वुरीच किस ने किया है ये अग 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 मेरे लगाई ये ये जिस घर में तूम दीव चला दी तिँ उसी घर को तुमने जला दिया तो और क्या करती जो कभी हम राजाओं की तरह थे थे, अंग्रेज आये और इस भूमी को दरित्र कर दिया, उसमें दो साल हो गए हमें सुखी की मार से थे, किसी दर अबने आदिया दूरी पसल हो गई, वो भी अंग्रेज लगान के तोर पर उठा ले गए, अब तक तो मैं किसी दर अब बच्चों का पेट पाती रही, लेकिन अब मेरा बेटा, चोरी पे उतर आया है, इससे बड़ी शर्म की बात और क्या हो तक भी है, जो हाथ देनी के लिए उठे दे उनी को चोरी करता हूँ, नहीं देखते कि मैं, मैंने सुचा आप मान के जीवन से सर्मान की मौत अच्छे हैं, क्या हो बेटा, तुम्हें भूख लगी थी? मा हमें कहला दी और खुद भूखी रहती, मैंने पडोशी के गर में खाना देखा तो मा के लिए ले आया, क्या ये पाप है? बड़े वहिया, वियाला वाड़ा और नौसम के लिए के गवदामों का अनायच पेलगाडियों में भर के लिए आई है, आज से रेनारू के इस धर्दी पर कोई भूखा नहीं सोएगा, बांट दीजिये सब में, जैसा तुमका, चोरी करना पाप होता है बेटा, चोरी मतलब, जो चीज हमारी नहीं, उसे हाथ लगाना चोरी है, पर हमारी हो तो, तो वो हमारा हक है, उसे नहीं चोड़ना चाहिए, रेट्डी जी, आपने मुझे बुलवाया, मैंने इस महिने की पेंशन भेज दी है, रागवाचारी, जब तक अच्छी फसल होती रही, ये लोग तुम्हें इस समय पर लगान दे रहे थे या नहीं, बिलकुल दे रहे थे, दे रहे थे सरकार, तो जा कर अपने मालिकों से कह दो, सूखे में लगान नहीं मिलेगा, क्या कहा? ये कहा के अगले साल भी लगान नहीं मिलेगा, म, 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 समझा नहीं, ना माने तो, हम उनकी हट्डियों का हल बना कर अपने घेच चोदेगे, और आने दो, मुझे उसी दिन का इंतजार है जब तक सूखा पड़ा है, अंग्रेजों को लगान देने की कोई जरूरत नहीं है ये काडिया नरसिमहा रेड़ी को वापस भेज़ दो, हमारे गोदाम से आनाज निकाल कर प्रजा में बाट दो मैं अपने लोगों को नरसिमहा रेड़ी की तरहा अंग्रेजों को लगान देने के लिए मना नहीं कर सकता मैं भी नहीं कर सकता मैं भी नहीं कर सकता मैं भी नहीं कर सकता वीरा रेड़ी, एक पालेगार दूसरे पालेगार के इलाके में दखल ना दे चलिए पिता जी, हमारी जागीर का फैसला हम खुद करेंगे हम रहेंगे नर्से मारडी के साथ, चलिए अपना मदरास प्रेजिडेंसी एक साल में जितना टेक्स परती है उसमें पूरा लंडन फच्छे साल तक बाइच के का सकता है ये डठा मंदलम से इताकाम टेक्स क्यो आया है वहां से शुरू से टेक्स इकटा करना मुश्किल रहा है सार रीजाम रेनाडू की महिमा है सार कहते हैं वहां पैदावा करगोश भी चीते से लड़ जाता अब बात यह कि वहां के पालिगार और प्रजा से परेशान होकर निजाम जी ने वो जमीर आपको सौप दिये कभी तो उससे तत्क मंदलम कहते हैं आख सार सुखा पड़ता है लेकिन वो लोग किसी के आगे हाथ नहीं फैलाते टैक्स को वो देंगे लेकिन अपने बाने करें जरूरत पड़ी तो उन सब को मार के टैक्स लियाओ मार तो वो भी हमें सकते हैं तो मास मुंडो के राइटवरी एक में उनके सारे पावर चीन लेकिन लोग अपने पाले गारों पर जान देते हैं सच तो यह सर आख आख पारे लोग भी हुंसे डर के आरे कापते हैं तो याला बाड़ा नरसिंदा यह वो उन सब के ताकत है सर तुमने उसे देखा है कभी देखा तो नहीं लेकिन उसके बारे में कहानिया सुनी है तस परास के उमर में एक आदमफोर्ट चीता मार के अपने कंदे पर उठा लाया थे यू इंडियन्स आर ओल ब्लाड़ी बाबैरियन्स मादवायर सुनी सुनाएं बातों पर भरोसा कर ले दे हो उसे एरिया को कलेक्टर नहीं बलकि चाहिए एक हंचा पुरा है राजा और काला उसका स्वेश इस बुनारश सिल्क के लिए विक्टोरिया शिप शे महीने से वेट कर रहा है हमारे पास रंग नहीं है सरकार रंग हम तुम को देगा ये ब्या नहीं तो हा है हिंदू मुसल्मानों की बीच प्रेम का त्योहर यह आँ अगर मुझे पता होता आप आ रहे हैं तुम यहां कभी नहीं आती और मैं यहां सिर्फ इस लिए आया क्योंके तुम यहां आने वाली थी ताके अपने मन की बात बता सको मेरे मा बाबा बच्पन में ही गुजर के थे मेरे अपने सब मुझ से दूर हो गए मैं जिस किसी को भी चाहती हूँ उसे खो देती हूँ हमेशा इसलिए मैं देवता की शरन में आ गई और अपनी कला से उंकी बूजा करने लगी मैं नहीं देखा है आपको बहुत महान व्यक्ति हैं आप मेरे पास मत आई है बना आपको भी खोदोंगी तुम मुझस दूर भी चलि जाओ फिर बी मेरा प्रेम तुमारे साथ है बोलो जैसे भागमती के नाम पर ये भाग्य नगर बना है वैसे ही तुमारे लिए वीर Вेंकत माहालक्षमी के नाम का एक नया नगर वसा दूँ हुह बताओ लक्ष्मी, बोरो लक्ष्मी नाम के आगे नरसिम्ह जोड़ दीचे बस स्वामी नोसम किले को खबर भेशती है नरसिम्ह रेट्टी वहाँ भी नहीं है और आज कार्थिक पूर्णिमा है उसे दीले पर दीपक चलाना है उसे याद तो होगा न वो हर कार्थिक पूर्णिमा के दिन दिया जलाता आया है आज भी वही जलाएगा नरसिम्ह रेट्टी को सब्ते बताने का समय आगया कल यग्जी की त्यारी कीजिए तो है कि ऑबन ये सब क्या हो रहा है खोई यग्य होने वाला गुरुजी भी आने वारे तो पर प्रड़ाम गुरुदेद वही उच्मान भो सेमा में अकाल पला है वर्षा के लिए यग्य करना होगा, चलो, जैसी आपकी आपे, प्यान हो जाओ नर्सिमा, जी मा, ये वस्त पहन लो, ठीक है मा, बोलना, आप बोलिये न, नहीं नहीं, तू बो, मा, कोवारे पुर्शो को तो यग्य नहीं करना चाहिए न, तो फिर मैं कैसे, तुम्हारा विवा बच्पन में हो चुका है, सिद्धमा के साथ हो चुका है, नर्सिमा, जैसा अकाला अब बड़ा है, तुम्हारे बच्पन में भी बड़ा था, जोधिश की अनुसार ये यग्य सर्फ दों कर सकते थे, पर इस्तिती कुछ ऐसी बन गई, कि यग्य के लिए हम इसे धम्मा से तुम्हारा प्याह कराना पड़ा, यग्य की खातिर हमने ये सब कर दो दिया, फिर पद्दा चला तुम्हारी कुंडली में दूश है, तुम और तुम्हारी पत्नी 24 वर्षों तक एक दूसरे को देख नहीं सकते थे, वरना तुम्हारे प्रांट संकट में आ जाते, तो हमें तुम दोनों को अलग करना पड़ दोबारा यग्य की घड़ी आते ही, तुम्हारा दोश समाप्त हो गया, सिद्दमा के साथ तुम्हारा विवाख देवदाओं का निर्ना है, जा, आगे बोलो, लोगों के अश्र मिटाने के लिए सिद्दमा के साथ यग्य करो, जा मिटना है, लोगों के लाफ के लिए समाप्त ही, जा ख़िख को आते है, रिर्ना हमाय को अला है और एपकोफ अपकिया, रहा है वे दुमटनों तुम्हारा, जा जो जा दुम हांत। Article 5 खेता है। खेंगीulator कर दो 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 को ऩो पता तेना की तности अँड़ी Хजची को एका है ज में दूश्हें. कर दो है। लक्ष्वी तुम अपने आपको विर्ति दंड क्यों दे रही हो अब रात तो मुझसे हुआ तुम मुझे दंड दो ये सब सहने की ताकत नहीं है मुझे ये मेरे साथ ही क्यों होता है हमारे माता पिता तो ईशवर चुनता है अपना सौँ तो मैं खुछ चुन पाती लेकिन मुझसे यादिकार भी चीन लिया गया कम से कम मेरी मौत नो मुझे चुनने दीछे रुको ईशवर हर किसी को कला नहीं देता है और तुम्हारी कला तो लोगों में नई जागरिती पैदा कर सकती है। ये कला ना तुम्हारे लिए है ना उस इश्वर के लिए। ये लोगों में नई प्रेड़ना जगाने की तुम्हें अपने प्राण देने का कोई अधिकार नहीं है। मर के जब हम इश्वर के पास जाएं तो हमें इस लाइक होना चाहिए कि उससे आखे मिला सके गर्फ से कह सके के हम बरने से पहले जी भर कर जिये आखरी सांस तक जी ए अर जीवन का प्रयोजन होना चाहिए वलकि हर मृत्यू एक नए जीवन का शुब आरम होना चाहिए जिस दिन अपने जीवन का लक्ष बाल है उसी दिन अपने मृत्यू का उदेश भी हो चाहिए झाहिए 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 कर दो कर दो कर दो कर दो मुझे अपसे कुछ कहना है कह सकती हूं यह प्याव आपकी इच्छा से नहीं हुआ है न वच्पन का प्याव है इच्छा अनिच्छा का सवाली कहा होता है आपकी बात तो सही है पर मैंने तो बच्पन से सर्फ आप ही को चाहा है तुम्हें पता था कि हमारा ब्या हुआ है और क्या मुझे तो बच्पन से ही पता था बच्पन से लेकि आज तक आप ही मेरे संजार हैं आपके लिए न जनक इतनों से लड़ें यहां तक कि अपने अम्मा से भी सब कहते थे कि अगर मैंने आपको देखा तो दोश लगेगा इसलिए आपसे कवे मिल नहीं पाएं आप यह के नहीं करेंगे नीन खुलते ही पहले आपके बारे में पूझती थी आपकी वीरता भरी कहानिया सुनकर बहुत खुश होती थी हर रोज आप जिस मंदर चाती थे मैं भी वही चाती थी जैसे आप पूझा करते थे वैसे मैं भी पूझा करती थी उस दिन उत्सव में जैसे ही मैंने आपको आते हुए देखा मैं सरूवर की ओर चली गए मुझे डर था कि अगर आपको पानी में भी देख ले आप तो आपको दोश लगे तो यह चौप इस साल मैंने कैसे गुजारे सर्फ मैं ही जान दे हूँ मुझे सर्फ उस बल का इंदजार था जब आपको जी भर के देख सको यह के के समय भी मैं आपको देखने पाई इस डर से के कही अब आपको देखे रोना पड़ो वहां लोग देखते तो क्या कहते आप गए तो अब देख लो आप मुझे एक वाचन देंगे मैंने अपनी सारे सिंदगी सर्फ आभी कुछ आहा है मैं आपको कभी नहीं रोकूंगी जाहें जाहें से रहें लेकिन आप एक वचन दी जाहें की मुझे कभी नहीं जुगांगी आपको कुछ कुछ आपको कुछ नहीं आपको कुछ कुछ नहीं जाए वैलकम तु कोईल कुछ नहीं सरकार स्वागन यह लाका बहुत ज्यादा पीसफुल लगता है आप को के अ करत dont करत क्यां फ Schulb समाचार है तुमारे लिए अब तुम्हें फसल पर लगान देनी की कोई ज़रूरत नहीं बस जमीन पर देना होगा. भेजे में नहीं गुसी बाइत. अब से फसल पैदा हो या ना हो. जितनी जमीन है उतना लगान देना ही होगा. घ्रकार, अपसे तो फसल कहीं लगान नहीं दिया जा रहा. ऐसे लिए अगर पैदावार ना हुई तो कहां से देंगे लगा तो फिर कानून के मुताबे कि ये जमीन हमारी इन मजदूरों को इनकी मेहनत का जोपनता है देदो रगवाचार हम मजदूर? सरकार, ये जमीन हमारी माँ है माँ के बीना कैसे जिएंगे, सरकार? कहां तक है तुम्हारे जमीन? उस पहारी तक है, सरकार बिल पाँच गाओ अपने जमीन को बचाने के लिए तुम कुछ भी कर सकता है जान दे सकते हैं, सरकार लट्स प्ले अगए यहां से जितने दूर तुम दोड़ सकता है, तोड़ो जितने जमीन पर तुम दोड़ गए, वो जमीन तुम्हारी हुई बाट हमारा घोड़ा भी तुम्हारे साथ में दोड़ेगा अगर वो एक कदम भी तुम से आगे निकला तो वहां से जमीन हमारी हो जाएगी लेकिन अगर तुम हमारे घोडे से आगे निकल गए तो वहां से जमीन तुम्हारी तुम्हें शर्ट मन्जूर है रॉन! दो तुम्हें कर समय हमारी जो किर पडा, हो गया? जाया, कईभ है स्वाने में सरकार, लगता है अपना घोडा मैसोर से पहले नहीं रुके जा रॉन, यू झाल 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 उठो सो बाया, ये लो, आराम से, लो, ये लो, रेट्टी जी, आपने बोला लगा नहीं देना, लेकिन जैक्सन सर बोलते हैं, आप तो पालेगार है ही नहीं, यानि, नोसम का आपको गोग लेना, नए डल्हॉजी लॉख के मताबिक लैर कानूनी है, तो आप इस जमीन के कानूनी वारिस नहीं हुए हैं, मेरी विरासत पे सवार उठाने वाला तू होता को ने, ये दादा विलायत गए थे तो उनसे तू पेदा हुआ था या तिरा बाव, तू मेरा भाई थे, बेटा है, नाबाद है, एख हो तू! शाजा, इनकी तरह तू भी मजदूर है, लगान नहीं दिया तो सजा जरूर मिलेगी, और एख है! क्यों दे तुझे हम लगान? माम! बादल तू लगान नहीं माँते, विट्टी भी नहीं माँती, फसल भी नहीं माँती, तो तू कॉर होता है, लगान भादाना! सबीं से लिकर फसल तक सब हमारा है, वसीना हमारा है, खेत हमारे है, बीच हमारा है, पानी हमारा है, यह भरती हमारी है, इसका अनाच हमारा है, तो फिर हम तुझे लगान त्यू गहें! हम इस धर्दी की संतान हैं, इस मिट्टी पर हक हमारा है, तो पहरा हम कुझे लगान क्यूं दे? भईया, सरकार, इस भूमी पर हल किसने चलाएं? उसने चलाएं! तो इसकी पैदावार पर किसका हम है? सरकार, रुप जाएं, जरब भीर तो देखिए, देखिए चारो तरफ, यह समय ठीक नहीं है, चलिए, प्लीज कम अपना सर जुका, जुका, अब जा, और ध्यान रहे, सार उठाने की गलती हर्किस मत करना, अब सीने लंडन में ही सर उठाना, वरना बच्टाएगा, यहाँ तुभारा कदम रखा, तो सर काट तुगा, जर्ट! सरकार, घोडे ने क्या किया है? नर्सेमर रेडी ने इसके दिल में डर बाहर दिया है, जब भी हम इस पर बैठता है, यह हमें उस डर की याद दिलाता है, इस नर्सेमर रेडी को मारने के लिए, मद्रास से पठा लें बुलवालें सरकार, मद्रास की ताकत हमारे दम से है, मारना हमें नर्सेमर रेडी को नहीं, उन गुलामों में सर उठाती हुई बगावत को है, हम दिखाएगा उन्हें डर किसे कहते है, फिर देखेंगे ताकत किस में है, उसका एरिया छोड़ दो, बाकी पूरे दत्ता मंडलम से ताक्स कि उसूँए, मरत देखेंगे सभी लोकों की चीख है, उसके गाउं तक जानी चाहेगे, इतनी पैशन भेला दो, के उसकी हिम्मत ही डूच जाए, के अगा से अगाई सही है, के आपने अगाने चुके पार्टे है! अ बाए गीप बाए झांने कि खुआ你, सुनाए तुमने लगान देने से मना किया है अपना लूटाओ एक मुठी दन भी हमारे हाथ से जाना नहीं चाहिए What about Tata Mandlum Tacks? सब रेडी है सार सिर्फ एक एरिया को छोड़ा पड़ाम माले कुछ पड़ा मालिक कल जंगम बलेया जी बड़े पैवाने पर भूमी पूजन करने वाले हैं आकाल के कारण जिनकी शादियां रुप गए थी क्यों न वो भी संपन कर लें? जरूर ये शुबामंत्रन आप मेरे बड़े भाई को दे दीजे जैसे आपकी एच्छा जंगम मलाया? इस बार जितनी भी पैंशन मिली है, वो इन जोड़ों को शादी के उपहार में दे दीजेए जी सकता पैंशन हाँ ओह देखो तो सही, पैंशन लेने आया था मिल गई ना पैंशन? देख लिया ना? पोल दिया नर्सिमा रेडी को, हम उसे बालेगार नहीं मानते है, क्योंकि उसे तो गोड लिया गया था इस गोड़के को समझवे नहीं है, कि पैंशन नहीं मिलेगी पूरा सिर्मून तो, दुभारा यहां दिखाई नहीं देना चाहिए पहले भद्वान को भोग लगाएंगे, उसके बाद ही हम खा सकते हैं भूग लगी है माँ अपने फसल की पहली कटाई देवी माँ को और बढ़ करें ख्रुम्नेरं कारिस्म आंगाम्वत बात्त्त्त्त्त्त्त्त्तत्त्तत्त्त्त्त्त आपस केS कर देते हैं लगता इस बार फसल अच्छी हुई सोजा सरान आज गारी में डाल दो सरकार, सरकार, दो साल बाद इतनी अच्छी पैदावार हुई है हम थोड़ा थोड़ा करके लगान भर देंगे क्या, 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 याद है आपने कहा था ये फसल हमारी है ये धर्ती भी हमारी है, इतनी हिम्मद कहां से आगई के भूच्छी अगर हम 66 गाओं की पैदावार भी ले जाए तो एक साल का लगान रह जाएगा सरकार, सरकार पुरा अनाज आप ले गए तो हम लोग क्या काई क्या इनको अमारा प्रिटिश रूल समझाओ रहागा पचारे की सरकार, सब ध्यान से सुनो, प्रिटिश सरकार ने नया कानून पास किया है आज से गाओं में जिसका भी व्याह होगा, उसकी दुलन पहले गोरिल साबों के साथ सोई इससे तुम्हारा ही फायदा है, इससे तुम्हारा गाला नसल गोर हो जाएगा सबसे पहले हम इन दस दुनहनों के साथ सोईगा ओ, डर क्यो रही हो हमको सब एक साथ थोड़ी चाहिए रोज रात एक काफी है तुम सब गाओं वाले फैसला करो, के काम किस को भेज नहें और अपनी फसल वापस ले जाओ कुँलोग फसल दोगे या फिर लड़्किया अरे मूप पूरे हो सरकार ने कहा है कि लड़्कियों का लाप फसल से चुकाएंगे लड़्किया दो फसल ले जाओ सरकार, उन तो हम खिर भी सहलेंगे पेजसती नहीं सहबाएंगे सरकार अरच लेजाए आपनाज लेजाएं सरगार आपनाज लेजार! After all, और आट के इजजट के वास्ते, तुमने शायसत गाओं की फसल कुर्वाद कर दी! You bloody barbarians! Sogers, move the crowd! बस्वया यह क्या कर रहे हो बेटा बस्वया बस्वया वापस रख दे पाफ कर दो सरका चोटा है फिर से चोरी मैंने चोरी नहीं कीमा यह हमारा है आप यह के लिए लोग करके लेके जारे है अघिर से नहीं बोलते बेटा बापस रच दे नहीं रखूंगा गॉठ बेटा बापस रख दे नहीं रखूंगा थो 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 अ हुआ है भूआ पाफ शस तविक्राइब कर दो गूए पुचित बाग! लाग! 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 लश्वार learned लाग! लाग! Northern लाग! लाग! कर दो दो जो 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 तुम्हे वग दिया है अने दोसे हम कोई अलकुंटना में ही आएगे मास्खीम के काम उसे कुलो हमारा पाउप पड़के पाउप ही मांगे उसके अपना खुलाब बना कर सिंदा छोड़ देगा और ना उसे भी जही जला देगा तुभरे सामने अबना सकार तिंडोरा पिठवादो इस दफ्ता मन्लम के काओं गाओं कली कली घर घर में ये एलान करवादो कल शाम से पहले उसके घर में घुशके उसका सर काटूँगा और रेनाडू का बच्चा बच्चा ये अपनी आखों से देखेगा इस वासूम की चली हुई मुठिया साक्षी है और सूली पर चड़े ये किसान साक्षी है इन दुलहरों की आखों के आशू साक्षी है ये बच्चारी डरसिंबा रट्यू से पृत्यू डर्टेगा ये देखेव का बwar ये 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 जुँशन आख भी से दिए शिए है लड़र झर आ झरा हो प्लाव खतों कू creative आहेंग झरा हो फजब मेंग हुआ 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 हु कि जुडने का दूर सुष का बनुट युडने का दुडने टूर था! ऑर कि और के दुडने कि दूर बारे हैं, यॉ मेजने लो गार सकता शुडने का लारी हैं, तुडने बारे हैं! इप लुड़ लुड़िन हमारे वह टुड़िन चर्फोर नहीं की अला शुड़िन से लुड़िन की व्यू़िन प्रड़ प्रॉड़ एंट प्र मर और लो ओर टे SH杵 झाल जा झाल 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 के झाल झाँ झाँ! झाँ झाँ! झाँ! हाँ! पाँ! कर थाँ प्योल जुआ पंस प्योल दूए है अढू सान kalian दो प्योल हाँ इयल ये अर्वणक स्तार लाँ! कर दो कर दो न पुप सर झाया है सरकार दक्ता मंडलम से लूटा हुआ पैसा ट्रेशरी में नहीं है सिर्फ उसकी मौद काफी नहीं है हमें हमारी संपता भी वापस चाहिए वो हमारा धन है हमारा स्वाविमान है एक खास का दिन का भी हमारी समीन से नहीं जाना चाहिए वो हमारी संपता प्रेश्ट नहीं है जो जो खादा प्रेश्ट विल्ट अव्यारी वोटा प्रेश्ट था रहोड़्य मैं प्रेश्ट थालाँ थालाँ थैयारी थालाँ थालाँ आपको मन गाणंत लगते थी वो आप साच हो गए कभी हिरन ने कश्चप नाम का एक राक्षास हुआ करता था जो अपने आपको अमर मानता था उसे मारने के लिए भगवा नर्सिमा खंबा चीर के प्रगाठ हुए उसके मृत्यों ना घर में हुई ना पाहर ना दिन में ना राज में अथरती पर ना गाश में संघार हुआ उसका ओ अफदार संघार से खात्म हुआ ये अफदार संघार से शरू हुआ है सरकार अम ने दो बुल्षिट ये अफदार जिसलें आस अम्राजय को ललकारा है उसका अंजाम इतिहास में लिखा जाएगा Soldiers For the Queen Crown Crown And the country Country Thrippumya Makam Brahm Vaveda Swarupa Nijam Nirgudam Nirvigarpa Niriham Jidata Shumata Shvasa Bhadeham Lord, Naar Simaka Aftar No... label him as a coin उसने सारे के सारे पिटिस सामराजय के ख़साने लूक लिये वो देवता नहीं, एक टाखु है मैं इस नर्समा रेडी को देखना चाता हूँ एक चित्रकार से उसका चित्र बनवाओ जिसने उसे देखा हूँ यह लेडर लंडन बश्चने से पले मैं उसे मरा देखना हूँ सर, 57th Regiment, 300 Soldiers, रेड़ी सब तयार हो जाँ, नर्समा रेडी के चार तुक्डे करना तीन तुक्डे दत्ता मंडलम के गाहों में फेग तो और जोथा, उसका सर मेरे पास लेयाना Soldiers, advance! Soldiers, advance! मुझे भविश्य में युद्ध दिख रहा है और मुझे भविश्य में एक स्वतंत्र भारत दिख रहा है साहिरा, इस धर्ती पर सारे युद्ध सत्ता के लिए होए है स्वतंत्रता के लिए ये बना युद्ध है इस युद्ध को तुमें चीत रहा होगा इस युद्ध में चीत हमारी ही होगी लोगों के अंदर तुमने वही ज्वाला जगाई जो तुमने है एक बच्चे में निर्भैता जगाकर उसे मुठी बंद करने की शक्ती थी तुमने तुम्हारा संकर्श समाब्त हो अंग्रेजों की गर्दन काटकर तुमने असली युद्ध आरंब किया है कि तुम्हें विश्वास है कि पालेकर एक अत्रित होंगे और सब लोग तुम्हारे साथ जाएंगे तुम चाहते हो कि तुम्हारे दिखाए रास्ते पर हम सब चलें हमने विद्रो नहीं किया, इसका मतलब ये नहीं कि हम में हिम्मत नहीं अंग्रेजों से बगावत करके बड़े-बड़े महराजा मिट्टी में मिल गए तुम किसके दम पर लड़ोगे बताओ प्रजा प्रजा ही लड़ेगी ये युद्ध प्रजा युद्ध लड़ेगी मैं कुछ समझा नहीं राजा राजा से लड़ता है सैनिक सैनिक से लड़ता है कभी प्रजा को सरकार से लड़ते देखा है कभी सुना है जो सुना नहीं वो अब होगा हम चाहें तो कर सकते हैं अधिकार नहीं हैं तो क्या हुआ लोग अब भी हमें अपना नायक मानते हैं हम लड़ना शुरू करेंगे तो लोग अपने आप हमारे साथ खड़े हो जाएगे लोग इस लड़ाई को करांती में बदल देंगे करांती आंदोलन बन जाएगी और आंदोलन युद प्रजा अगर साथ लड़ेगी तब जाकर इस देश को स्वतंत्रता बिलेगी पहले हमें आने वाले संकट से बचने के बारे में सोचना चाहिए अल्लारणी हम सबने मिलके जो निर्णे लिया है वो अपने भाई को बता दीजिए भाई मेरे तुमने जो ख़जाना लूटा वो गाउं वालों में तो बाट दिया पर तुम्हारे कारण हम सब अंग्रेजों के दुश्मन बन गए इसलिए हम सबने मिलके एक निर्णे लिया है हम अंग्रेजों से बात करेंगे कि तुम पर कोई मुसीबत ना आए बस तुम्हें उनसे ये कहना है कि जो कुछ भी हुआ उसमें तुम्हारा कोई हाथ नहीं था और मेरे ख्याल से तुम्हें शमा मांगने जाए अंग्रेजों से एक शमा मांगने तुम्हारा शमा मांगने की बात की तो आपका सख काट दूबाग भूल जाओंगा आप मेरे बड़े भाई है शमा मांगने पर अपने भाई का सरकार दोगे ये कोई बैलों की दौड नहीं है नरसे मारेड़ी बैलों की दौड नहीं है ये तीन सो तोपों और फिरंग्यों के साथ युद्ध है पर तुम्हारे साथ कोई नहीं या उपस्तित कोई भी तुम्हारा साथ नहीं देगा नरसे मारेड़ी तुम अकेले क्या कर लोगे मैं लड़ोगा हम तुम्हारे साथ है अर्वार्व नहीं आपके शाथ है अर्फार मैं धूंग आपके साथ कोई ले यहांदा ले मैं आपके साथ लूंगा हाँ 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 जाता ये दिन धरूर आएगा नायार हो इसके दिन सैरा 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 अपना हल खुद जलाया, अपना अनाज खुद ख्द खाया वो अलाद का शरील बनाया है, खोड़े कितर्य दौह रतया हूं और लड़ते हुए मरने से पहले कम से कम सिंवाथ कुभार सा उख लेट मैं आपके साथ दूँ कि ढऻ से आपके की इसलिग से ती मलड़ करें ऊके को फिझा दूद 250 आपके साथ तो और झालव टोड़। अब बना हो और हम बना खी अब नेक ए मोगा ए अज अज़ा यतार प्रड़ेर, भी ए ने अज़ाम ए बना है संहीं ज़ भाव से लोज़ा रहाँ, झाल वहाँ, भाल रहाँ, झाल यहाँ, जादा है कि अज़ा है कि अना हो झाल, वाल है। अरूज अरूज इस तानियल अधर, अरूज लुए अरूज इस दनियल अजिव भीष फ्फट्ट रस धतीर हो से क्या कॉबंधन। अरूँ मान्यकिन अरूँ वह गान वो शरंडर बार अधर बनुब छ्याह्यावावि अख्याव। झाल वीर यूई अर्णाणा वुल! झाला अर्णाएदक! वसको बष्डिन सेलों. ले पसे सुटे साउऩि और सहास्ट है बटक साइब हो अखने हुट हाहा हाहा आइ कि आई... एंफाटरी... छॉॉॉॉॉ रेनाडू के वीरयो भाह... ये युद अपने लिये दिए लोॉ अपने भाईों के लिए, अपनी माओं के लिए, अपने बच्चों के लिए लड़ो जा है इतियास हमी याद रखे या नहीं, लेकिन आज इतियास हम से लिखा जाएगा हम उनके लिए सिर्फ चालिस आमापी जरूर हो सकते हैं लेकिन इनी चालिस ने इतियास इसका गवाँ होगा यूद का मैदान तुमने नहीं देखा तो क्या, मत्यार उठा कर कभी नहीं लड़ा तो क्या शिकार करना तुमारे लिए नया नहीं है, वैशी दर्दों को मारना तुमारे लिए नया नहीं है जनलो शिकार करें यह दर्दी किसकी है यह योद्न किसका है विजा किसकी होगी साइराई कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो दो अबा रक्षा करना जगना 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 पुर कुर के ठाक ठाइ जरो अंर फुर्ट भो जए CandMAN गे लीज़ोफ जाय कुछ परन करना है एलूरा अे एलूरा अे पारन! झाल सिद्वा, आपको पसपोड़ हमत और बिटा जेखें प्रफल जैल तर वाल जेखें जब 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 एक भलंघ! एक भुष्ट। एक भुष्ट। एक पाड़! एक भुष एक पार! एक भुष। हूई थika डाँ अटेर कोले कहुआ हैं सुर्या? है सी ही मौन तो में तादा ता! सुर्या? सुर्या? मैं एक चाएंगा कि शाएंगा गर्या औहाएंगा ताएंगा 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 कर दो कर दो अचज कि अ आख अब खाए causing अवलर वाएब अवलर शे सीघ्ट कि अजने थे नँ कि अजनी फोर भाएब तुब आभर लोर कि अजने हैं झारे वे लुडरी झाल! दीन सो फिरंगियों के डर के मारे किसी बालेगार ने तुम्हारा साथ नहीं दिया पर तुम अकेले डटे रहे उसी बल तुमने मुझे जीत लिया वही तीन सो फिरंगी तुमसे डर गए और जिस बल मेरी मदद मागने आ गए उसी बल तुमने उन्हें भी जीत लिया और मैं तुम्हारे इसी जीत को अपनी आखों से देखने आया साइरा नरसिम्हा रटी तुम मुझे पसंद आये अब कुराजू पर तुम मुझे पसंद नहीं हो जो कुछ मैं करना चाहता था तुमने मुझसे पहले कर दिखाया जहां पर मैं रुका वहां तुम आगे बढ़ गए इसलिए तुम मुझे बिलकुल पसंद नहीं हो एक दिन इस सांदोलन में तुम से आगे निकल जाओंगा और मैं खुशी से तुम्हें जाने कूँगा साइरा से साइरा से साइरा से साइरा तुमारा बीटा स्वाथ अंतरता के लिए लड़ने वाला कभी मरता नहीं सुबया मेरे बेटे का नाम होगा सुबया उसका सर बस आ रहा है सरकार उसे एक सर के लिए इतनी सारे कितकियों बंड़ा रहे है अब है एक संदेश भी बेज़ा scripts जो हराम के जने रोटिया देने वालों के हाथ काट देते हैं उनके लिए चिठी नहीं चेता एक आदमी को मारा तो मुझे डाकू कह दिया अब की बार तीन सो को मारा है तो समझ जा ये एक आंदोलन है स्वतंत्रता के लिए जन जन का आंदोलन आज के बाद जहाजों में भरके हमारे सफेद का पास विलायत नहीं जाएंगे तुम्हारी सपे चम्णिया जाएंगे अपनी भारत भूमी पर खड़ा मैं तुम्हें साफधान करता हूँ मेरा देश छोड़कर चले जा वरना युद्ध होगा तुम्हारा शुप्चिन तक मच्चारी नर्सिम्हा रेड़ी साफ प्रेड़ी वो थेल इस नर्सिम्हा रेड़ी का चुतर पन गया कुछ नहीं लिखा इसम्हा वो हमारे सामने खुद आके हमें चितावनी दे के चला गया यह दुश्रू कर गया है सरकार मैं खुश हूँ के आप लोग हमारे साथ चुड़ गए अब हमारा विद्रो जन जन का अंदोलन बन जाए अब आगे क्या करना है हम अगर अपने किलों से लड़ते रहे तो इसे पालेगारों का युद कहा जाएगा लोगों के साथ रहकर लड़ेंगे तो ही यह जन अंदोलन बनेगा हम प्रजा के साथ ही रहे कि अगर आगे कि सिद्धमा कि आज तक मैंने तुमसे कभी कुछ मांगा है कभी नहीं यहां क्या कह रहें कि आज तो मुझे एक वचन दोगी कि आज तो कि आज तुम मेरी तरह लड़ सकती हो कि मेरी जीवन संगनी तो तुम होई लेकिन क्या तुम मेरी संगार संगनी बन सकती हो कि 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 क क कि मतलब आप यूद करेंगे अंग्रीसों से और मैं जीवन का यह यूद बिना आपके लड़ने के लिए तैयार रहो कि कि आपके मा और बेटे दोनों का ख्याल रखोगी अकाल मिटाने के लिए हमारा मिलन हुआ था और आज देश के लिए हमें अलगोना होगा कि मेरे सुआभिमान और संगर्श के लिए तुम बच्पन से बलिदान देदी आ रही हो इस जनम के लिए क्या तुम मुझे शमा खरबाऊ यह क्या रहे ऐसी बात मत कीजिए सब कहते हैं आपका प्यार कोई और है और मैं भी जानती हूँ कि यह सच है लेकिन मैं आपको रोकूंगी नहीं यह धर्दी और यह लोग इंको आपकी ज़रूरत है ना चोड़ने का वचन दिया थान आपने आपके वचन को कभी तोटने नहीं दोगी आज मैं आपको आजाद कर रहे हूं निश्चिन दुकर लड़ी है उनको मिसाल देने के लिए उन्होंने सारे रिष्टे इत्याग दिये हैं मेरे साथ चलिए पलसभा से पहले आपको कोटा कोटा जोड़ने का आदेश हो रहे हैं कि अज़र की तरफ से मैं आखरी बार पूछ रहा हूं वो नर्स्मारे डिक कहां है पता दो हमारे दिल में रहते हैं वो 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 हमारे दिल में र यही कोई सोद सौंगे सॉर्थ हम अंदोलंच से कभी चाल लएगे हमें जब तक भारतली में कि उजा की इस अंग्राम्स में जित्ने भार देए पढ़ेपड़े देगे बहई सब वひं विए भॉ एक धле पार बाइसां विए एक बाझसां बाइसां 10 जूज़ा है। जूज़ा है। जूज़ा है। उन्हें कैसे पता कि हमने उसे है। खडबा किले में छुपाया है। नरसिमा, सुलो, भईया से भूल हो गई, वो लालच में पढ़ दे, बढ़ जाओ समय से, बजीद बने ख्षमा कर दो, भूल ख्षमा की जाती है विश्वास खाते है, तुने के वल भाई से नहीं बल की, आंदोलन से छल किया, बड़ी मा, आप जैसी माता से जनम लेकर भी इसने, अक्षम में अपराद किया है, इसे क्या सजा देनी है, ये आप पे, दीदी, मेरी खादिरे से शमा कर दो, जार महिने से हम उसे जंगलों में दून रहे हैं, पर उसका कोई पता ने चला, उसे जिन्दा पकड़वाने वाले को पाच हजार का इनाम दिया जाएगा, ते इरान उसने मॉरेटे, मैं जानता हूँ हो कहा है, कितना दोगे, अभी और कितना दूर चलना पड़ेगा, बस आ गए, तैसा तो पूरा भिलेगा दा, जितना बोला था उससे जादा ही मिलेगा, चलो, बख़िए अरता भादे जाएगा, कितना बवारेगा, जितना झाले जाएगा, जितना झालेगा, जितना जाएगा, मैं आपके लिए इदर आया था और यापके सर पर लगे इनाम के लिए द्रोगी दे दिया इनाम मैंने इस है तुम हो काँ राज पांडी कहां से आयो तुम वीरों को जन्ने वाली तमिल भूमी से लेगन यहां क्यों आयो आप छे महीनों से गोरों के साथ अकेले लड़ रहे ह असलिए आपका साथ देने चला आए मुझे रख लीजिए लक्षमन की तरह हमेशा साथ में रहूंगा चाहे वीरता में हो या वीर गती में इनाम तुम तमिल हो और हम तेलगु लोग साथ कैसे लड़ेंगे भारत मां हम दोनों की माँ हैं तो यह मेरे बाई हुए मुझ भी आपका नाम जान सकती हूं लक्षमी आपने तो आंदोलन में नहीं प्राण भूम दी उनके बारे में ऐसे गाया जैसे आप उने जानती हैं मैं भी तो इसी काहसा हूं और वैसे भी उनके बारे में कौन नहीं जानता शमा करना आपकी अनुमते के बिना आपके साथ गाने लगी सिर्फ साथ गाना काफी नहीं है युद में अपना कोई वीर भेजिये मैंने तो युद के नायक को भीज़े मैं उनकी पत्नी हूं क्या वो भी हाँ मैं उनके लिए बाधा नहीं बना चाहती थी इसलिए उन्हें आजाद कर दिया उनके बिना जीना आपको मुश्किल नहीं लगता वो मुझे जीवन भर का प्यार पहले ही दे चुके हैं तो यह जहीं है आपका बीटा है क्या मैं नहीं पेटा में रोते नहीं लहीं आँ पेटा रोते नहीं अले अले मेरा अच्छा बच्छा किसे क्या देना चाहें भगवान सब जानता है आपको परिवार का भार दिया और मुझे आंदोलन को लोगत तक ले जाने का सही का क्या हुआ क्या हुआ पता दो के अगर मेरी धरती पर पाव रखना है तो उन्हें मुझे लगान देना होगा अब तुम अंग्रेजों की नडाई गुलावों से नहीं स्वासंत्र भारत वासियों से हैं इसे पहले की लंडन तक बात पहुचे इसे रोकना ही पड़ेगा ये हम कैसे करेंगे माँ आप सब अचानक है हमें लगा कोई अन्होनी होने वाली है नरसिमा पूरे परिवार को तुम्हारी चिंता हो रही थी इसलिए हम तुमें देखने चले आए दरने की कोई बात नहीं है मा जैसे पलके आँखों की सुरक्शा करती है वैसे ही इसे न मिरे लिए प्राण देने वाले वीरा रेटी जैसे मित्र है कोई अन्होनी नहीं होगी आप चिंता ना करें इसे राजा बनाने के लिए मैंने इसका साथ नहीं दिया था रेनाडू का राजा एक ही हो सकता है और वो हूम है मैंने तो सोचा था आउकु राजू मर गया आज पता चला वो जिन्दा है मुझसे हाथ मिला लो दोनों मिलकर राज करेंगे कैसे नलसिमा रिड़ी और उसके परिवार को मिटा कर और उसके बाद कोकरेंग का दस्तखत किया हुआ राजी नमाएगे हम इस विद्रोह को दबा पाए तो रेनाडू के दो हिस्से होगे उत्तर का राजा बै और दक्षन के राजा तुम बनोगे पर हम दोनों काफी है अखरी वाले कमरे में सोता है सब अपने कमरे में सो रहे होंगे तब मैं अंदर से दर्वाजा खोल दूगा पूरब वाले कमरे में उसका अंगरक शकर राजा पांडी सो रहा होगा उसे मैं मारूंगा अंडा उसे मारूंगह खोल्यक्त दो के बास अपने राजा को दोखा देगा मैं अपने राजा को कभी दोखा नहीं दूगा दुश्मनों से लड़ने से पहले आस्तीन के सांप को पैचानना ज़रूरी है तुमारे चल के कारण हमारे कई साथी मारे गए उसी वक्त मारने न चाहिए था तुमें लेकिन तुमारे जहरीले एरादों में और कौन कौन शामिल है ये जानने के लिए मैंने ये खेल कहला अब खेल खातो करनाब सीने में नहीं वो तो वीर की मौत होती है ये पापी सौगंद खाकर मुकर गया है ये दलवाद इसकी गर्दन में गुसा दो अब पराजू है चश्मा करता हूँ है शमा मांगने वाले का मर जना है बेदर है बसे रेड़ी शाप्राश नर्सिमो नायक हो तो तुम जैसा एक एक द्रोही को ठोन के मार दिया एक द्रोही अब भी बागी है वीरा रेड़ी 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 कर दो खोरूहukt जब तक डर और लालच है, ऐसे दोग रुकावट बनते रहेंगे मैं तो इसे वही मारने वाला था लेकिन फिर मुझे तुम्हारा ख्याल आया इसे क्या दंड देना है, ये तुम सोचो विश्वासगाती की सजाय चाहिए, वो मेरा बेटा ही क्यों ना हूँ तुम से नहीं होगा, मुझ पे चोड़ दो अदम कर दो इसे विश्वासब कर दो अब खिर कर दो अब शुम लुम अब उडर लक्ष्मी यही है सरकार गाओं गूम के लोगों को भड़काती है आजादी के गीत गाती है नचनिया है तलवार युद जीट सकती है लेकिन कला युद छेट सकती है यह नर्सिमा रेडी से खतरनाक है सरकार यह नर्सिमा रेडी के प्रेमी का है जीट से लोगों को अपनी कला से भड़का रही है आज हमारी भी आग भड़काएगी बिना कपनों करांग बचा रहे हैं कम से कम मैं अपने आखें तो सेंक लूँ यह शरीच तिर्फ नर्सिमा रेडी के लिए है कोई और इसे छूने की जुर्रत नहीं कर सकता हूँ क्या लगता है नर्सिमा रेडी तुझे बचाने आएगा सरा अपने चारों तरफ तो देख बारूत से भरे यह हजारों पक से युद्ध के लिए नहीं और सुंगोर तत्मंडलम में कोई सवेरी का सूरज नहीं देखेगा तेरा नर्सिमा रेडी भी नहीं कोई रास्ता नहीं है तेरे पास चल नाज नाज हर जीवन का महत्र होना चाहिए हर मृत्यू एक नए जीवन का शुभारम होना चाहिए जिस दिन अपने जीवन का लक्ष पा लिया उस दिन अपने मृत्यू का उद्देश भी बात दिन चाहिए यह है यह है यॵच को टाराग है आंप आंप आप्साद कर दिते हुई जह जह हुई जह पला मोचमाई है दो के अ पर्टेन प्रwebuch झालिडरो दोया हैँ के अ पाल सब एक पाल रह कर दोते हैं तो कुष झाल... लड़ोगो हाँ जाजमान, बृतक का नाम बताईए दक्ष्मी लक्ष्मी नर्समारेटी एक औरत ने सुईसाइड ब्लास करके हमारे दिन सो सिपाईयों का उड़ा दिया दो हसार लोग इस एक आदमी के साथ क्यों खड़े हैं? वोट इस हापनिग फ्रीडम फाइट वो समझता है कुछ चूहों के साथ मिलकर वो जनान दोलन शेर देगा हमारे खिलाफ जनान दोलन बाई लॉड शेरों की सेना से डरनी की जुरूरत नहीं अगर उसका नायक चूहा हो लेकिन चूहों की सेना का नायक शेर हो तो डरने की बात है वो हर चूहे को शेर बना देगा इस वीर दिलक से तुम्हें भारत मा के माथे पर आजादी का सिंदूर लगाना है युद्ध का ऐलान करो उसे समझोते के लिए बनाओ अगर वो वना करे तो उसे माद ला लो जाओ पिठा रण भूमी में विजए हो वो वो सालप, वो सालप यू बो साल प्रण वार्पकर वीर पेटो पात्र भूमी का रिर्ड चुकाने का समय आ गया है अपने रक्ट से आज हमारे इस पालंदेश को हमेशा के लिए आसाथ करें प्रप्रकते बढु준 के लिए इन झमलब नंए अजो औ अ जए सव अ कि अ entonces झ्ाल प्सानए अ व्पनाव प्सकत्ट व causal अ वार! शार्ण! अक्तल चो duż sooner भार घ्याओ झाल का तकती हाई कर दो और कर दो और है वाता जार आटते हम अगार जार अगे गिलों में दोर शीदी वाटत़् सबना हो आडिए आटते हैं अवार ल चाते हम गड़ित। अग बहो, भुची जो अपन कर से अपने कर दो बहुआ है ये आरे लुकर दो इना जा आए! छेवा! कर दो ढूरे लाव र्लोग जाता है! लिए चेहाँ, कर दो डड़ी है! लिए उपने कर दो आादा भलोगी है जाए! इंतर आरे शोगी हाए! परोड़े विर सकते हैं जया हुआ जाबगा थैंट व्राइब दोडिव आए व्राइब आटनल है जया है जया है भाइब आटनल अाइब आटनल कर दो घाभा कर दो हाई घुर्ख कर दो हाई कर दोज़ खब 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 कट जड़ मुझे जड़िए जो जड़िक पू़िए अभवा है ऑट झाग जड़िक से घट जड़िक सा अझे जड़िक लिली एफ झाह झाह खर्वब खर्वब मैं खर्वब जाह खर्वब कर दो कर दो कर दो कर दो कर दूनkick कर दो तोकर में कर दो कर दो अफवा पहला दो कि वो मर गया नरुसिमर रेड़ी जर्फ एक नाम नहीं आजादी का प्रतीक है उसने हमारा एक आदमी मारा 40 लोग उसके साथ हो लिये उसने हमारे 300 लोग मारे 4000 उसके साथ आगए अगर इस देश के लोगों को पता चल गया कि उसने हमारे 10,000 आदमी मार दिये वो 4000 लाखों में बतल जाएंगे और लाखों करोड़ों में इस देश के लोग विद्रोग कर देंगे अभी यहां के लोगों में बहुत ज्यादा गुसा है अपने लीडर की मौत की खबर सुनेंगे तो उनका गुसा दब जाएगा और उनका जोश भी मर जाएगा तो उसके लोगों तक उसकी मौत की खबर पहुचाओ उसकी जीत की नहीं हो और आगे क्या करना है मैं तुम्हें बात में बता हूँ सुल मिस्टर वीररेड़ी तुम मेरे शत्रू हो और मैं तुम्हारा सुना मैंने तुम्हारे बारे में तुम्हारे साथ बहुत बुरा हुआ सुनकर तरस आया सुना तुम्हारा एक बेटा था जिससे तुम बहुत प्यार करती थे और उस बेटे को नरसिमा रेटी ने मार दिया उसने विश्वास खाद किया, इसे लिए रर्सिमा रेटेने मार दिया हूं से तो फेर उसी विश्वास खाद के लिए उसने अपने भाई को क्यों छोड़ दिया क्या इंसाफ सब के लिए एक नहीं होना चाहिए इंजस्टिस, ब्लादी ब्लॉड रिलेशन्स हमेशा नाइनसाफी की वज़े बनते हैं मेरा तो खून खौर रहा है, पता नहीं तुम इतने शाद कैसे हो वीर रेटे मैं यहाँ पर तुम्हारा फाइदा उठाने नहीं आया हूं पर अंके खौर कर देखो कौन तुम्हारा फाइदा उठा रहा है सोच के देखो वीर रेटे स्वामी, युद्ध में क्या हुआ कोई ठीक से बता नहीं पा रहा मैंने सुना मेरा बेटा शहीद हो गया है मुझे बहुत डर लग रहा है आज कार्थिक पूर्णिमा है जगरनाथ टीले पर दिया जलेगा कहां जा रहे हैं अज कार्थिक पूर्णिमा की रात है टीले पर दीव जलाने जाना ही होगा मुझे क्या तुम्हारा जाना इतना जरूरी है फिर अंगी पहले ही अफ़ा भेला रहे हैं कि तुम मर चुके हो अज हजारों लोगों की आखे ठीले की और बड़ी आशा से देख रहे होगी और उन्हें ये दिखना चाहिए कि हम युद्ध जीत करे हैं और हमारा अंदूलन जिंदा है अभी तुम जरूरी हो वो दीप नहीं कि नहीं वो विश्वास ज़रूरी है जो लोगोंने हमें दिखाया है आज उस दीपक कचलना ज़रूरी है मुझे लग रहा है कोई अनुणी होने वाली है अंदर से मारेटी अडर से मारेटी विल्कुल सही कह रहे है विश्वास नहीं मरना चाहिए को ये नो निन योगिया, मुछ मे बरो जाराक। कर दो कि सकतो का बोले कि अहाँ को अपया, में क्कॉल तो का इस के अजकू जआयो को की अजक सिद्धमा सिद्धमा कैसे हो सिद्धमा सिद्धमा कैसी हो तू? ठीक तो है, ना? हाँ, लेकिन इस समय तूम यहां क्या कर लेगी? मुझे पता था, आपको कुछ नहीं होगा मैं सिर्फ अमको देखने आई थी हाँ वर दो नहीं नहीं रहागा मैं जाते थी आमको बिएभ़ा लावं मह्या प्रणी कुछ नहीं है क्या हो? अज़ए पिक बॉड़स कौ क्या हो अपको? वहाँ भूल भूल क्या हो क्या हो क्म्न मुदार रेद्डी कियो हो रहा है अपको चक्कर क्यों हो रहे इस समय तुम्हारा यार है न ठीक है निकोई आसे जल्द करो जाओ नीपक चलना नहीं चाहिए उसे जंदा परेगा किंह आसे नहीं एक परेगा यार करूं सबया है नहीं एक नहीं करो चाहिए उस दीपको चलाना ही और तुम्हें बहुत करो अपराख़ को चाहिए ऑब है मेरी चिंदा में करो जीवन संबंदों से जादा करता में के लिए उना जाए कि लादा जाए करतो दूर मैं करें गिजस भुल पर भोग ठसे परोग भोगो भोग कर दो जोग एंग है, वाल खोग बसे सुख़ का एंग। कर दो है वाल... तुम जानते हो ना, बहुत फ्रेम करते हैं तुमसे तुमारे बाबा, बहुत आशाएं लगा रखी है उन्हें तुमसे, अगर तुम मर गए, तो उनकी आत्मा मर जाएगी, और मैं वीरा रेड़ी को ऐसे नहीं देख सकता, जाओ, और अपने पिता को फूरी तरह से मार दो, जाओ, अब रादी उपर, मर रादे दिए, हम से नहीं अंग्रेजों से छल करो, देश भक्त कहलाओगे, देश के लिए कुछ करके बाबा से ब अब बाबा, पर नीच, मैं ही हूँ, यह अपने क्या कर दिया? क्या हूँ, है फिरारेदी, है यह सी अजए हूँ, है यह नही है। क्या रएड़ी रेदी मिस्टर नरसिमा रेदी, तुम्हारे साथी गोसाई वेंकना, अवकू राजू, पापा खान और तुम्हारे 112 सहयोग्यों को धंड स्वरू एक तापू पर भेजा जा रहा है। अपने सारे अपराज सुिकार करो और शमा मांग लो, अंग्रेज सरकार शायद रहम खाकर तुम्हारी सजा कम करते हैं। शमा मांग, कभी नहीं। अगर तुम्हारी कोई अंते में चाहो, तो अभी इसी वक्त बताओ। Get out from my motherland! Section 2 Regulation 1 1834 Act के तहत, जंता की मौझूद्की में इसे पासी पर लटका दो। Trếu अभी इस क्वारी कर दो भाना दोनिता वारी आपकते हैं। अभी आइए वच्वारी कर दो भी एिएवारी कोई भासी इसाव में चाहता बती पासायद हमेञ 네 पार! झी हमेञा! प्रहोँ हमेञा! करिंडरी कर दियू हमेञा! खब गुश appreciative कर दो भी बादोत प्रविक भंग नंग और обяз था काया व ढिक अ लाफ गयुए छैव दो टूरान तेरी अव को ही दो इन वकर है व ruh उर दोसा ही ए जोस्ते है कि आव si अपर जए प्रफ पचता प्र भाफ तया को प्राफ आप। मृत्या में भ्योगने मिद्रका साथ ते बाता तो अच्छा होता तो नर्सिमा रिदी जो जीत की कंगार पर कहले हैं वो मौत से फपरे हैं। विद्य ने पराजित नहीं करशथिय। सब्स्द्रक्सदार्य अच्छाए नर्सिमा रिदी टिस्द्रक्सद पजरी नर्सिमा रिदी अन्क्सद処द्सद और कांवलियन, मृट्रिय। And robbery And hence orders him to hang by the neck until death सर उठा आसू पोँचकर और सीना तानकर गर्द से देखो मेरी और तुम्हारे सामने है सुटन्तृता इस देश में माताए बच्चों कोवीर गाधाए गाकर सुनाती है इस देश में जो युद्धुए महाकाव में बन गए इस देश में जो खून बहा इतिहास बन गया हम वो हैं जिनोंने दुनिया को मोक्ष सिखाया अब हम सब को मुक्ती सिखाएगे हमने बेखाव जीना सिखाया अब आसाद मरना सिखाएगे भारत की पविद्र भूमी से इन अंग्रेजों को गदेर कर दम लेना जो हमारी माउं की चातियों से दूद चुलाकर उनका सर काते थे इस धर्थी पर जिसने भी जनम लिया उसका सिर्फ एक परम लक्ष्य होना चाहिए स्वाथंद्रता स्वाथंद्रता जो भी युद्र में शहीद हो जाता है वो स्वेव युद्र बन जाता है आज से मैं भी युद्र हूँ जो राष्ट के लिए आउदी देता है वो स्वेव राष्ट बन जाता है आज से मैं राष्ट हूँ आज जब मुझे शूली पर चला रहा जाएगा, उसका उत्साब बनाना, महापर्द बना देना इस दिक दो ये जो हो रहा है, ये मेरी मृत्यु नहीं है साथियो, जनम है आज का दिन भारतीस मतंत्र दाका, जनम है, बारत बारत की, बारत बारत की, जनम है आज का दिन भारत की, जनम है कि जाएध प्लाग्रू सुझेट्र विशानं रसंबान तख्दी थाल्ण धयानं रदादी शिप्छर्गार्ग करतु दॉखारन ही अट्साइभ उर्थ करना अ करना को जरे जोड़ दोड़ दोड़ एप। करेंटम में निर दो एgone कमको कने अपुमारा थे कि दिटे ही हुँ लेष्क लेड़त लेomet़ नर्णिमाग नर्णिमाँ वाइ नर्णिमाँ नर्णिमाँ पिटा नर्णिमा घटी तुने वही रखाज मझ भजो लॉटाए निया जिसरा उसे पेदे तुछे छ़न अमनिया कि हर एक पूर से एक नया दर से महरे दी पैदा होगा स्वाकत रहोने का तेरा सबना जरूर पुरा होगा नया दर से महरे दी नायक की मृत्यू से युद्ध का अंद होता है लेकिन तुम्हारी मृत्यू से युद्ध हरंप हुआ है ये थमेगा नहीं तम जीत है नर्सिमा इस युद्ध में नर्सिमा रेड़ी ने जान फूंकी थी हम इसे आगे बढ़ाएंगे यहां के हर युद्ध के हत्यार में नर्सिमा रेड़ी के प्राण बसे हैं क्या हम ये भूल जाएं भारत वासियों को जेदावनी के रूप में उयाला वाड़ा नर्सिमा रेड़ी के कटे हुए सर को खिले के मुख्य द्वार पर तीस साल तक लटकाया गया था परंत ये चेदावनी एक प्रेरणा बन गई और लाखों लोग आने वाले सौ सालों तक स्वतंत्र भारत की लड़ाई लगातार लड़ते रहे इन्ही के बलेदानों का नतीजा था कि भारत माता को 15 अगस्त 1947 को घुलामी की जंजीरों से मुक्ति मिली और हमने स्वतंत्रता की सांस भी आईए हम भारती अता का आदर करें और भारती होने पर गर्ब करें